प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है झाबुआ जिले की चिट्ठी। आलेख हरीश कुमार यादव, वाचन स्वर संयुक्ता बैनर्जी। झाबुआ में मौसम ने मार्च महीने के पहले सप्ताह से ही गर्मी ने अपने तेवर दिखाना शुरू कर दिए हैं। मौसम विभाग की माने तो आगामी दिनों में और अधिक गर्मी बढ़ने की संभावना बनी हुई है। कोल्ड ड्रिंक, फलों का जूस आदि की बिक्री भी शुरू हो गई है। लस्सी के साथ ही अन्य ठंडे पेय पदार्थ भी बिकना शुरू हो गए हैं। जबकि हर साल महाशिवरात्रि के बाद अधिक गर्मी का एहसास होता था, लेकिन इस साल अभी से गर्मी का एहसास होने लगा है। झाबुआ जिले में कोरोना के खिलाफ निर्णायक जंग जारी है। आठ मार्च तक सत्रह हजार छह सौ तीस लोगों ने कोरोना से सुरक्षा का टीका लगवा लिया है। सोमवार को जिले के आठ केंद्रों पर छह सौ छियानवे टीके लगे हैं। अभी इस जन अभियान को और अधिक तेजी देने को लेकर चर्चा चल रही है। वैसे संभावना ये है कि अगले सप्ताह ही जिले में केंद्र बढ़ा दिए जाएंगे। झाबुआ जनजातीय कार्य विभाग ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में जिला स्तरीय महिला क्रिकेट प्रतियोगिता की और एक सम्मान समारोह आयोजित किया। कल जिला विधिक सेवा प्राधिकरण जिला न्यायालय झाबुआ के द्वारा जिला जेल झाबुआ में महिला बंदियों के लिए विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें महिला बंदियों की समस्याओं का निराकरण किया गया। महिला दिवस पर ही जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के तत्वावधान में कन्या हायर सेकेंडरी स्कूल राणापुर में महिला सशक्तिकरण और जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। इसमें छात्राओं को महिला अधिकार, मौलिक अधिकार और कर्तव्य, महिला सुरक्षा, निःशुल्क विधिक सहायता के संबंध में जानकारी दी गई। झाबुआ जिले की ग्राम पंचायत कल्याणपुरा में पिछले दिनों जिला विधिक सेवा प्राधिकरण ने ग्राम पंचायत, कन्या हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी स्कूल में विधिक साक्षरता और जागरूकता शिविरों का आयोजन किया। इसमें अपर जिला न्यायाधीश और सचिव ने बताया कि आयुष्मान भारत योजना गरीबों के लिए वरदान है। इसके तहत पात्र हितग्राही अपना निःशुल्क इलाज करवा सकता है। शिविर में महिलाओं को आयुष्मान भारत हेल्थ कार्ड योजना की विस्तार से जानकारी दी गई। इन शिविरों में बच्चों के संरक्षण के लिए विधिक सेवाएं, घरेलू हिंसा और लैंगिक अपराधों से महिलाओं का संरक्षण और महिला अधिकारों के बारे में भी जानकारी दी गई। झाबुआ नगर पालिका परिषद द्वारा शहरी आजीविका मिशन के तहत बस स्टैंड के पास दीनदयाल अंत्योदय रसोई केंद्र का संचालन किया जा रहा है। यहां पर प्रतिदिन जरूरतमंद लोग मात्र दस रुपए में भोजन कर सकते हैं। पिछले दिनों इस रसोई केंद्र का मुख्यमंत्री ने शुभारंभ किया था। रसोई खुलने का समय सुबह दस से दोपहर तीन बजे तक है।
आदिवासी बाहुल्य झाबुआ और अलीराजपुर जैसे जिलों में कई दशकों से चली आ रही कुप्रथाओं के खिलाफ अब समाज खड़ा होने लगा है। अब समाज ही आगे आकर शादी में शराब परोसने की बुरी प्रथा को बंद करवा रहा है। झाबुआ जिले की तहसील पेटलावद में पिछले दिनों विकासखंड स्तर पर तड़वी पटेल महासम्मेलन हुआ। इसमें तहसील के 215 गांवों की 78 पंचायतों के सैकड़ों नागरिक शामिल हुए। सम्मेलन में ये निर्णय लिया गया कि कोई भी आदिवासी परिवार अपने यहां होने वाली शादी में शराब और ध्वनि विस्तारक यंत्रों यानी डीजे का उपयोग नहीं करेगा। ऐसा करने वालों पर पचास हजार रुपए के जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। आदिवासी शादियों में भोज के साथ शराब भी अनिवार्य रूप से परोसी जाती है। मालवा निमाड़ के कुछ जिलों के साथ मध्यप्रदेश की सीमा से सटे गुजरात के इलाकों में ये कुप्रथा प्रचलित है। झाबुआ जिले में समर्थन मूल्य पर गेहूँ खरीदी के लिए ग्यारह हजार से अधिक किसानों का पंजीयन किया गया है। अब जिले के 21 सरकारी केंद्रों पर गेहूँ की खरीदी की तिथि भी घोषित कर दी गई है। इस बार राज्य सरकार ने 22 मार्च से ही गेहूँ की खरीदी करने का ऐलान किया है। ये कार्य 21 मई तक चलेगा। झाबुआ जिले में इन दिनों प्रसिद्ध भगोरिया पर्व की तैयारियाँ की जा रही हैं। होली से लेकर शीतला सप्तमी तक चलने वाले भगोरिया का उल्लास यहाँ के चप्पे चप्पे पर छाया रहता है। पर्व के दौरान ग्रामीणों के समूह अपने वाद्य यंत्रों के साथ जगह जगह होली की गोट लेने पहुँचता है। पिछले दिनों अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद के बलिदान दिवस पर झाबुआ, थांदला और मेघनगर सहित जिले के विभिन्न स्थानों पर कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। विभिन्न संगठनों और नागरिकों ने झाबुआ के आजाद चौक पर लगी अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और उनके बलिदान को याद किया गया। थांदला नगर के हृदय स्थल आजाद चौक पर लगी आजाद की प्रतिमा पर पहली बार नगरीय जनता समिति और अन्य जनप्रतिनिधियों ने दूध से अभिषेक कर माल्यार्पण किया। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।